अस्ट्रामलेकुम मेरे प्यारे प्यारे वीवर्स आप सभी का मेरे चनल में बहुत-बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे पपीते की बर्फी। पपीते की बर्फी बनाने के लिए पपीते को हम काट कर छील लेंगे। उसकी बाद हम इसे कद्दू कस कर लेंगे कढ़ाई में हम डालेंगे पेर खी, दो हरी लाची, काजू, बदा, कर लेंगे इसी हम 15-20 सिकन तक फ्राइ करेंगे उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेट किया हुआ पपीता पपीते का पानी ड्राई होने तक हम इसे भून लेंगे पपीते का पानी ड्राई हो चुका है अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़े कप दूल और उसके बाद धकल लगा कर हम इसे मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पकने देंगे 10 मिनट के बाद अब हम इसमें डालेंगे दो छोटे कप चीनी और खोया चीनी और खोया डालने के बाद हम इसे हाई फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे अब इसमें चासनी बनने लगी है चासनी बनने के बाद हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे हम इसे तब तक पकाएंगे, जब तक ये तले से अलग ना होना होने लगी. मैंने चाली में देसी ही लगा लिया है, अब हम इसे चाली में पलड देंगी और हात्तों से फैला लेंगे, हम इसमें डालेंगे कद्टू के श्कीन, वीगेड़ी, काच्जू और बडाम, अब हम इसे कट कर लेंगे अगर आपको पपीटे की बर्टी की रेश्पी बसना आज हो तो मेरे चैनल को लाइप करें और सब्सक्राइब करें लाफीर